हेलो स्टूडेंट्स, जय माँ सरस्वती क्लास फिफ्थ। सो आज हम अपना चैप्टर नंबर टेंथ स्टार्ट कर रहे हैं, प्रॉफिट एंड लॉस। इससे पहले हम अपना परसेंटेज पढ़ चुके हैं। अब देखिए प्रॉफिट एंड लॉस में हमारा क्या है। देखिए सबसे profit and loss, profit and loss हमें कहाँ पे होता है? जब हम कभी चीज़ों को ख़रीदते हैं, बेचते हैं, तब हमारा क्या होता है? प्रॉफिट एंड लॉस होता है। ओके, सो देखो प्रॉफिट एंड लॉस में सबसे पहले होता है कॉस्ट प्राइस, मीन्स जिसमें हम खरीदते हैं किसी चीज़ को, that is called cost price. The amount paid to purchases an article और the, the price at which an article is made in known as cost price, means जिसमें हम खरीदते हैं किसी चीज़ को उसे कहते हैं कॉस्ट प्राइस। एंड मैथ में इसे हम इन शॉर्ट लेते हैं C P. Okay, and the second selling price. What means to selling price? The price at uh, which an article is sold is known as its selling price. जब हम किसी चीज़ को बेचते हैं, जिसमें उस चीज़ को बेचा जाता है, वो प्राइस कहलाती है हमारी सेलिंग प्राइस, और उसे हम इन शॉर्ट मैथ्स में क्या कहते हैं? S P. Okay, and the profit, profit क्या होता है? It the selling price S P of the an article is greater than the cost price, the difference between the selling price and the cost price is called profit. Means profit हमारा क्या होता है? जब हम किसी चीज़ को बेचते हैं, ठीक है, या हम किसी चीज़ को लेते हैं तो हमें प्रॉफिट होता है। जैसे हम कभी दुकान गए, हमसे कहा कि जो है मैंगोज़ है वो है फोर्टी रुपये के, एंड हम उन्हें ले आए ट्वेंटी में, तो हमें ट्वेंटी रुपये का क्या हो गया? प्रॉफिट हो गया। That is called profit. तो वो हम, वो हमें क्या होता है? प्रॉफिट होता है। हम कई बार कहते हैं कि आज तो हमें प्रॉफिट हो गया, आज हमें लॉस हो गया। दैट कि हमें जिस चीज़ को लेने में फ़ायदा होता है वो हमारा क्या है? प्रॉफिट। फ़ायदा, प्रॉफिट, लाभ एक ही है सब, ठीक है। तो वही होता है हमारा प्रॉफिट। तो दस if S P greater than C P then profit is equal to S P minus C P. Mean जब हमारा क्या होता है, एस पी जो सेलिंग प्राइस है वो कॉस्ट प्राइस से बड़ा होता है, तो हमारा क्या होगा, वो क्या हो जाता है, हमारा एस पी हो जाता है। सपोज that आप हो दुकानदार, आप एक, चलो कोई नहीं, आप मार्केट गए, ठीक है, आपने ट्वेंटी रुपीज़ में मैंगो लिए, मैंगो लिए लिए मतलब आपका कॉस्ट प्राइस हो गया, आपका कॉस्ट प्राइस हो गया ये, ठीक है, ये आपका कॉस्ट प्राइस है, ठीक हो गया। फोर्टी रुपये में दुकानदार आपको आम दे रहा था, तो ये आपका क्या हो गया, उसका क्या हो गया, ये उसका सेलिंग प्राइस है, सेलिंग प्राइस, ये जो हमें बेच रहा है उसका है और जो हम ले रहे हैं ये हमारा है। तो देखो सेलिंग प्राइस हमारे चालीस के थे मैंगोज़, हमने बेच दिए बीस, बेच दिए हमने अगर बीस में, अगर हम ही बेचने वाले हैं, इसमें दो कंडीशन है, एक हम ही बेच रहे हैं या कोई हमें बेच रहा है, दो कंडीशन है फॉलो होती है। तो देखो फर्स्ट को, फर्स्ट वाली कंडीशन में ले लेते हैं कि हम खरीद रहे हैं, ठीक है। हम अगर ख़रीद रहे हैं, हमने बीस में ख़रीदी, वो चालीस में बेचना चाह रहा था, हमने ए, कुछ ऐसा किया कि हमने ट्वेंटी में ख़रीद लिया। तो देखो forty minus twenty is equal to twenty. अगर वो नहीं देता हमें बीस में तो हमें क्या चालीस के लेने पड़ते, ना कोई प्रॉफिट होता। लेकिन हमने किसमें ले लिए, बीस में ले लिए थे, तो हमें बीस रुपये का क्या हो गया, profit. Mean selling price minus cost price, S P, S P minus C P is equal to profit. Okay, S P and C P को जब हम माइनस करते हैं, S P minus C P that is called profit. Okay, देखो एग्जाम्पल देखो यहाँ पे है, an article was for two thousand and sold for, find the profit. हमें इसमें प्रॉफिट ही निकालना है, ठीक है। तो देखो गेन निकालना है हमें, देखो कितने गेन किए। इसमें भी दो रूल है, देखो सबसे पहले एक तो अभी हमने ख़रीदा है, दूसरा हम बेच रहे हैं। अगर हम अगर बेचेंगे तब कैसे प्रॉफिट होगा, तब हम चालीस का बेच रहे हैं और सामने वाला अगर हमें पैंतालीस दे के जाता है तब हमारा प्रॉफिट है, फाइव रुपीज़ का हमारा तब प्रॉफिट हो रहा है। तो इसमें दो कंडीशन है यूज़ होती है। ओके, तो देखो यहाँ पे है, तो क्या है, देखो कॉस्ट प्राइस कितना है हमारा टू थाउजेंड, सेलिंग प्राइस हमने कितने में दे दिया two thousand, two two thousand two hundred rupees में, यानी ट्वेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ में। ओके, तो जो हमने गेन कितने किए, कितने पैसे हमने कमाए हैं, तो S P minus C P वही किया हमने, और क्या आ गया हमारे पास टू हंड्रेड। यानी कोई जो चीज़ थी वो आर्टिकल था वो कितने का था, ट्वेंटी, वो था टू हंड्रेड, टू थाउजेंड का। ओके, हमने उसे भेजा टू थाउजेंड टू हंड्रेड में, तो हमें कितना फ़ायदा हो गया टू हंड्रेड का। तो ये जो टू हंड्रेड का फ़ायदा हुआ है ये दुकानदार को हुआ है, जिसने बेचा है उसे हो रखा है, ठीक है। सेम एज हमारा लॉस होता है, if selling price S P of an article is less less than cost price, the difference between the selling price and cost price is called loss. देखो जब हमें क्या होता है, ये भी वही होता है, loss is loss is is equal to S P minus C P. उसमें क्या था, C P minus S P था, उसमें क्या था, S P minus C P था, और ये हमारा है लॉस, ये हमारा है प्रॉफिट। ओके, जब हमारा क्या होता है, जब हम क्या करते हैं, जब किसी चीज़ को लेते हैं और हमें उसकी प्राइस से ज़्यादा पैसे देने पड़ते हैं तो हमें क्या होता है, लॉस होता है। ओके, तो आप इसे समझ गए होंगे। सो हमारा इसमें दो हमारे मोस्ट इम्पोर्टेंट फॉर्मूले हैं, कौन से, देखो हमारे हैं, फर्स्ट है हमारे पास क्या, देखो प्रॉफिट। तो प्रॉफिट का हमारा क्या हो जाता है? S P minus C P okay and loss loss का क्या हो जाता है हमारा? C P minus S P okay इसी का अपोजिट है, ठीक है? आगे चलते हैं, इसका एग्जांपल है प्रॉफिट एंड लॉस परसेंटेज। तो अब हमारा प्रॉफिट एंड लॉस का परसेंटेज भी निकालना पड़ता है। The profit percent is the profit that would be obtained for C P of ten hundred. तो प्रॉफिट परसेंटेज देख लेते हैं सबसे पहले, सॉरी प्रॉफिट परसेंट को ऐसे ही कर देते हैं अभी। तो प्रॉफिट परसेंट होता है हमारा एस पी, यही आएगा S P minus C P percent, मतलब परसेंट पर हंड्रेड में हमें निकालना है। तो ये क्या हो जाता है हमारा, अ, ये तो नहीं, ये तो नहीं होगा, इसके नीचे क्या आ जाएगा, एस पी आएगा, एस पी आएगा, सॉरी ये गलत हो गया, S P into hundred, okay. And देखो कॉस्ट, और इसमें से हम क्या कर सकते हैं, कॉस्ट, इसमें से हम कॉस्ट प्राइस भी निकाल सकते हैं। कैसे, सॉरी यहाँ पे सी पी होता है, ठीक है। हमारा क्या होता है, प्रॉफिट परसेंट होता है S P minus C P upon C P in into hundred. Means हम जब सेलिंग प्राइस में से क्या करते हैं, कॉस्ट प्राइस को डिवाइड करते हैं और अपॉन में कॉस्ट प्राइस इंटू हंड्रेड होता है, वो हमारा होता है प्रॉफिट परसेंट। इससे हम क्या निकाल सकते हैं, अपना कॉस्ट प्राइस भी निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं इससे हम अपना कॉस्ट प्राइस, तो देखो सी पी अगर हम यहाँ ले आते हैं, सी पी अगर हम इधर ले लेंगे कॉमन, तो ऊपर क्या रह जाएगा, सिर्फ एस पी रह जाएगा, ठीक हो गया। अपॉन नीचे से भी हमने सी पी ले रखा है, तो क्या बच जाएगा, वन प्लस प्रॉफिट, ये वाला यहाँ आ जाएगा ना profit percent, profit percent upon hundred, okay. तो ऐसे हम इसको करेंगे। यहाँ पे एक हमें एग्जांपल दे रखा है, आप इसको करेंगे। इसके बाद एक और एग्जांपल है, इसे आप करेंगे, ठीक है। इसके बाद लॉस परसेंटेज है तो एल परसेंटेज लिख लेते हैं, लॉस को सिर्फ एल करके कर लेते हैं। लॉस परसेंटेज हमारा क्या होता है, लॉस परसेंटेज भी हमारा ये होता है C P minus S P. सबसे पहले ऊपर फॉर्मूला, उसके नीचे क्या कॉस्ट प्राइस ही आएगी, इसमें भी दोनों में क्या आती है, नीचे कॉस्ट प्राइस आती है इंटू हंड्रेड। बस जो ऊपर हमारे फॉर्मूले हैं ना वही आएंगे, नीचे हमारा सिर्फ कॉस्ट प्राइस आएगा और इंटू हंड्रेड आएगा। ओके, सेम है जिसमें से भी हम सी पी कर सकते हैं। सी पी निकालेंगे तो क्या ऊपर क्या रह जाएगा, एस पी, नीचे वन माइनस हमारा वो करना है ना इसमें, तो लॉस परसेंटेज अपॉन हंड्रेड। ओके, ये सॉरी हंड्रेड है, ये हंड्रेड। तो ये हमारे क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स हैं। इसमें आपकी प्रैक्टिस एक्सरसाइज दे रखी है और इधर आंसर की दे रखी है, हिंट एंड सॉल्यूशन भी दे रखे हैं, तो आप इसे करेंगे। कल देखेंगे हम सिंपल इंटरेस्ट।